दोस्तो नमस्ते आज हम आपको मचली पकड़ने की जद्दो जहाद दिखाने जा रहे हैं यह एक तालाब है जो कुसवरा बजार से थोड़ा सा आगे बस्ती की दिसा में सुजावरपुर गाउं के और अमिलहा गाउं के निकट इस्थित है आप गाउं के प्राकित का सुन्दर द्रिश्च देख रहे हैं आप देख रहे हैं आकास में कुछ हंस उड़ रहे हैं जो कि इस तलाब की मचली को देख रहे हैं आवाज करते हुए जा रहे हैं इस तरह से मचली मारने के लिए काफी लोग इकठा हुए हैं मचली पकड़ने क लिए काफी लोग इकठा हुए है आप देख रहे हैं तलाब के उस पार और इस पार काफी लोग मचली पकड़ने का प्रयास कर रहे हैं आप देख रहे हैं जाल लगा है जाल के बीच में जलकुमी है और जाल लगा करके जलकुमी के बीच मचलीयों को इकठा किया जा रहा है और जाल को खीचा जा रहा है जलकुमी हटाया जा रहा है आप देख रहे हैं एक आदमी काफी मेहनत करके जलकुमी को धकेल रहा है एकठा कर रहा है और कुछ जलकुमी को खीच करके बाहर निकाल रहा है इस तरह से जाल और जलकुमी और मचली सबको एक में समेटा जा रहा है जाल के साथ मचली पकड़ने का प्रयास किया जा रहा है काफी महनत किया जा रहा है आप देख रहे हैं लोग टीमें बना करके मचली पकड़ रहे हैं आपने एक टीम को मचली पकड़ते देखा अब हम आपको दूसरे टीम को मचली पकड़ते दिखा रहे हैं इस तरह से एक टीम उधर से एक टीम इधर से मचली पकड़ने के लिए जाल फैलाई है इस तलाब में दो तीन टीमें मचली पकड़ने के लिए लगी है आप देख रहे हैं ये टीम कापी महनत करके जाल में मचली फसाने का प्रयास कर रही है आप देख रहे हैं इस टीम में पाँच लोग एक साथ जाल को पकड़ करके खीच रहे हैं जाल को बाहर निकाल रहे हैं और जाल जैसे ही बाहर निकल जाएगा उसे मचली पकड़ करके बाहर निकाल लेंगे आप देख रहे हैं इस तरह से काफी मसकत के बाद, काफी मेहनत के बाद मचली माने का काम, मचली पकडने का काम चल रहा है आप देख रहे हैं इस टीम के लोग जाल को खीच रहे हैं जाल के बीच में जलकुमी भी फसी हुई है और मचली भी फसी हुई है सारे लोग एक साथ जाल को हीच रहे हैं आप देख रहे हैं काफी संख्या में लोग मचली पकड़ते देख रहे हैं या नेशनल हाईवे है, हाईवे पे खड़े होकर के लोग मचली पकड़ना लोगों को देखना अच्छा लगता है, इस तरह से तालाब के चारो तरफ काफी भीड़ी कठा हो गई, आप देख रहे हैं इस जाल के अंदर मचली भी कठा हुई है और पानी के दो तीन साप भी इ बहुत सारे चोटे चोटे जीव पानी में रहने वाले इस जाल में कठा हो गए हैं इस तरह से जाल में मचली भी है और चोटी चोटी मचलियां भी है इस तरह से यह टीम मचली पकड़ने में सफल हो गई है इस टीम के कुछ सदस एक एक मचली को पकड़ करके निकाल करके ब बैग में रख रहे हैं आप देख रहे हैं यह टीम काफी खुस है काफी परसंद चित है क्योंकि मचली पकड़ में आ गई है यदि जाल में मचली नहीं आती तो लोग काफी दुखित होते लेकिन इस साल बाड़ आया था बाड़ आने के कार से हर तलाब में बाड़ का पानी खुस गया था जिसके कार से नदियों की मचलियां तलाब में आ गई थी इसलिए इस साल तलाब में जादा से जादा मचलियां मिल रही हैं लोग मचली पकड़ करके काफी खुस हैं काफी आनन्दित हैं यदि आपको हमारा काम परसंद है हमारा वीडियो आपको अच्छा लग कीजिए इस तरह का वीडियो आपको इस चैनल पर लगातार मिलता रहेगा यदि आप अपने पसंद का वीडियो देखना चाहते हैं तो वीडियो में कमेंट जरूर करिए यदि आप कमेंट करेंगे तो आपके कमेंट के हिसाब से हम वीडियो बनाने का प्रयास करेंगे नमस् जय हिंद